नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि हमारे Sindhi स्टाइल में आप चावल कैसे बनाएं। देखिए, दाल के साथ, कढ़ी के साथ या कोई भी ग्रेवी वाली के सब्जी के साथ हम ये plain white rice यानी कि ये प्लेन चावल तो बनाते ही हैं, पर हमारे सिंधी में ना खास करके इसे कैसे बनाया जाता है, चलिए आज आपको वो बताती हूँ। ये चावल थोड़े से मतलब जैसे हम बनाते हैं ना, उससे ही इसका स्वाद डबल आ जाएगा। तो उसके लिए देखिए, जिस तरह के आप चावल घर में इस्तेमाल करते हैं ना, बासमती या छोटे कोई भी, आप वो ले लीजिए। मैं नॉर्मली मतलब कोई मेहमान वगैरह आता है या कुछ पुलाव अच्छा बनाना होता है तो बासमती करती हूँ, अदरवाइज़ मैं छोटे वाले चावल ही इस्तेमाल करती हूँ। इसे हमें दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है। ये मैंने दो कप जितने चावल लिए हैं। अब यहाँ पर गैस को ऑन करके इस तरह से मैंने एक बर्तन रख दिया है। सिंधी में हम इसे सिपरी बोलते हैं, आप चाहे तो कढ़ाई भी बोल सकते हैं। अब यहाँ पर ना मैंने इसके अंदर दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म होने देना है। जैसे ये गर्म हो जाए ना, इसके अंदर आपको डालना है तीन कप पानी। दो कप चावल में तीन कप पानी और स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद अच्छे से इसे मिला लेना है। देखिए, इस तरह से मिलाने के बाद इसे ढककर पानी को गर्म होने देना है। देखिए, पहली बात कि तेल को अच्छा गर्म करें, दूसरी बात पानी को अच्छे से गर्म होने दें। दो बातें हो गई। अब देखिए, पानी में अच्छा उबाल आ गया है, तो अब ये चावल डाल देंगे। चावल डालने के साथ साथ आपको पानी नहीं डालना है, क्योंकि पानी हमने पहले से ही डाल के रखा है, सिर्फ आपको चावल ही डालना है। अब इसे आपको खुला पकाना है तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए, जब तक इसका पानी सूख जाए। पर हाँ, ऐसे बीच बीच में मिक्स करते रहिएगा। तो लगभग इस इतनी क्वांटिटी के चावल ना चार से पाँच मिनट लगेंगे पानी सूखने में। यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग चार से पाँच मिनट हो गए, बिल्कुल हल्का सा पानी रह गया है। तो ढककर बिल्कुल लो फ्लेम कर लेंगे, यानी कि बिल्कुल धीमी आंच पर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं और ये बढ़िया से हमारे Sindhi स्टाइल plain rice बनकर तैयार है। स्वाद थोड़ा सा डबल हो जाएगा, तो एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करके देखिए। बहुत ही खिले खिले और टेस्टी चावल बनते हैं। अब ये चावल आप ऐसे ही खाएं या फिर कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी या दाल या कढ़ी के साथ, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.